हेलो my YouTube family, की हाल चाल आप सभी की। तो फिर से आज मैं आप सभी को अपनी indian bike driving 3D game के मिथ को कंफर्म एंड बस्टेड करने वाला हूं, जो कि आप सभी ने मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताए थे। गेट रेडी। तो फर्स्ट कमेंट आया है, मस्टैंग के टायर पंचर है क्या? सच में मस्टैंग जीटी कार के टायर पंचर है? अगर पंचर निकले तो उनकी पंचर कहाँ से निकलवाएंगे हम? चलो पहले देखते हैं पंचर है या फिर नहीं है। तो आप सभी को पता है मस्टैंग जीटी का चीट कोड क्या है, एट वन टू थ्री इक्यासी तेईस। तो टाइप किया और जैसे ही डायल किया तो हमें देखने को मिलती है ये वाली मस्टैंग जीटी कार अपने गेम में। अब चेक करते हैं इनके टायर सच में पंचर हैं या फिर नहीं है। तो मैंने थोड़ा पास से देखा तो लग तो रहे हैं पंचर है, लेकिन एक बार इनको मैं स्कोप वाली गन से स्कोप लगाकर चेक कर लेता हूं। और स्कोप जैसे ही मैंने लगाया तो आप सभी देख सकते हैं मस्टैंग जीटी कार के टायर पंचर है रियल में। तो ये वाला मिथ हो चुका है कंफर्म। अगले मिथ का कमेंट है, नाइट मोड में साइकिल की लाइट्स ऑन हो जाती है। वैसे साइकिल में लाइट्स कब से आने लग गई, चलो ट्राई करते हैं। तो पहले तो मैं इस टाइम पे डे मोड में हूं तो इसको नाइट मोड में कर देता हूं। तो मैंने नाइट मोड ऑन कर दिया है। अब मुझे साइकिल स्पॉन करानी है, जिसका चीट कोड आप सभी को पता है वन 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 फोर बार टाइप करके डायल करेंगे, हमें अपने गेम में देखने को मिलेगी ये वाली साइकिल। और यार मुझे तो लग नहीं रहा है कि इस साइकिल में कोई लाइट्स होगी, देखो कुछ दिख भी नहीं रहा है। चलो इसकी राइडिंग करते हैं, तभी हमारे पास लाइट्स ऑन करने का ऑप्शन आएगा। चलो इस पर बैठ जाता हूं और बैठने के बाद मेरे पास ऑप्शन आ चुका है, लेकिन क्या पता लाइट ऑन होगी या नहीं होगी। चलो इस पर क्लिक करते हैं और ये क्या, जैसे मैंने क्लिक किया साइकिल की लाइट ऑन हो चुकी है। वैसे इसमें पता तो था ही नहीं इसमें लाइट है या फिर नहीं है। ये साइकिल वाला मिथ मुझे काफी अमेजिंग लगा और हाँ ये मिथ हो चुका है कंफर्म्ड। नेक्स्ट मिथ कमेंट है, अगर आप कार शोरूम के कार के पीछे देखोगे तो उसमें से धुआं निकलेगा क्या सच में? चलो अभी देखते हैं। कार शोरूम आ चुका हूँ, चलो कार शोरूम के अंदर चलते हैं। जो कार खड़ी है उनके पीछे देखते हैं सच में धुआं निकल रहा है या फिर नहीं। अरे ये क्या दोस्तों, सच में इनमें से तो पीछे से धुआं निकल रहा है, एक कार में से भी निकल रहा है और आगे देखते हैं दूसरी वाली, दूसरी वाली में से भी निकल रहा है और इसमें से भी निकल रहा है। लगभग सभी कार में से धुआं निकल रहा है। तो ये मिथ हो चुका है कंफर्म्ड। नेक्स्ट कमेंट है, फोन का कलर ब्लैक नहीं होता है। अच्छा ये बात है कि मैंने तो पहले ट्राई नहीं किया था कि फोन का कलर ब्लैक होता है या नहीं। चलो अब ट्राई कर लेते हैं। हमें आरजीएस टूल पर चलना है, यहाँ पर हमें टाइप करना है फोन कलर ब्लैक। तो हाँ मैंने टाइप कर दिया है और राइट पर क्लिक करता हूँ और ये क्या दोस्तों, इसका ब्लैक कलर हुआ ही नहीं। वैसे हम जैसे ही आरजीएस टूल पर टाइप करेंगे फोन कलर येलो, तो देख सकते हैं आप सभी येलो में हो गया और फोन कलर ग्रीन लिखा तो ग्रीन में भी हो गया। मतलब ये ब्लैक कलर में चेंज नहीं होता है। तो ये मिथ कंफर्म है। अगले मिथ का कमेंट है, अगर हम एनपीसी की कार में बैठेंगे तो हमारा कैरेक्टर रिएक्ट करेगा। वैसे रिएक्ट कैसे करेगा, चलो एनपीसी कार के पास चलते हैं और ये एनपीसी मिल चुका है, इसकी कार को छीनते हैं और इसके पास आ चुका हूं। और जैसे ही मैंने इसकी कार को छीना तो पहले हमारे कैरेक्टर ने पहले इसको दो लात मारी, उसको बाहर निकाल कर फेंका, फिर खुद अंदर बैठा। तो काफी अच्छी तरीके से रिएक्ट करने लग गया है, पहले ऐसे रिएक्ट नहीं करता था।
तो ये मिथ हो चुका है कंफर्म्ड। और हाँ दोस्तों, आपको भी अपने गेम में कुछ ऐसे मिथ के बारे में पता है तो आप भी इस वीडियो में कमेंट कर सकते हैं, मैं उनको नेक्स्ट वीडियो में ट्राई करूंगा। नेक्स्ट मिथ कमेंट है, अगर आप अपने गेम में सुपर जंप लगाकर कार शोरूम के बॉर्डर वेल्स पर जंप करोगे तो होगा मैजिक। तो मैं सुपर जंप का चीट कोड आप सभी को पता है बारह पंद्रह तो मैंने एक्टिवेट कर लिया है और अब हम करने वाले हैं बॉर्डर के पास जाकर इसको ट्राई देखते हैं कि मैजिक होता है या फिर नहीं। तो दोस्तों अब मैं यहाँ कार शोरूम की बॉर्डर पर ट्राई करने वाला हूँ इस सुपर जंप को, देखते हैं क्या मैजिक देखने को मिलेगा। तो मैंने यहाँ पर जैसे ही ट्राई किया तो भाई मुझे तो कोई मैजिक देखने को नहीं मिला है, क्या पता इसके साइड वाले डंडे को बोला हो बॉर्डर वॉल्स। चलो यहाँ पर ट्राई करते हैं और ये क्या यहाँ से ट्राई किया तो कुछ अलग मैजिक देखने को मिला। तो आप इस वीडियो में कमेंट करके बताओगे ये वाला मिथ कन्फर्म्ड है या फिर बस्टेड है। नेक्स्ट मिथ का कमेंट है, नाइट मोड में स्टेशन की लाइट जलती है। अरे हाँ लाइट तो जलेंगी, चलो एक बार देख लेते हैं वैसे लाइट कैसी जलती है। तो मैं आ चुका हूँ स्टेशन पर और पहले मैं यहाँ से नाइट मोड करता हूँ, फिर हमें पता चलेगा लाइट कैसी जलती है। और वैसे यहाँ पर कोई लाइट तो दिख नहीं रही और जैसे ही मैंने नाइट मोड को एक्टिवेट किया तो आप सभी देख सकते हैं स्टेशन में हमें कुछ इस प्रकार से नाइट मोड में लाइट्स देखने को मिलती हैं, जो कि काफी अमेजिंग देखने को मिलती हैं। लेकिन यार इस स्टेशन पर तो कोई लाइट थी नहीं, लेकिन ये उजाला कहाँ से हुआ? तो ये एक फैक्ट है और ये मिथ हो चुका है कंफर्म्ड। नेक्स्ट मिथ कमेंट है, अगर हम आरजीएस टूल में बिग हाइट लिखेंगे तो अपने गेम का करेक्टर बड़ा हो जाएगा, दिस मैजिक. अच्छा ये सच में अपने गेम का करेक्टर बड़ा हो जाएगा। अभी तो आप सभी देख सकते हैं अपने गेम का करेक्टर की हाइट कुछ इस प्रकार से। चलो अब हम आरजीएस टूल पर चलते हैं और ये नोट करते हैं बिग हाइट, देखते हैं कि अपने गेम का करेक्टर बिग होता है या फिर नहीं। तो मैंने यहाँ पर आरजीएस टूल में बिग हाइट तो लिख दिया है और मुझे यहाँ पर अब राइट पर क्लिक करना होगा और देखते हैं कि अपने गेम का करेक्टर की हाइट बिग होती है या नहीं। और मैंने जैसे क्लिक किया तो अभी तक तो भाई अपने गेम के करेक्टर की कुछ हाइट भी नहीं बढ़ी है। चलो यार मैं वापस ट्राई करता हूँ, क्या पता स्पेलिंग में मिसप्रिंट हो गया हो। पहले तो मैंने बिग हाइट टाइप कर दिया है आरजीएस टूल में और राइट पर जैसे क्लिक किया तो अभी तक भी अपने गेम की करेक्टर की हाइट बिग नहीं हुई है। तो भाई ये मिथ हो चुका है बस्टेड। अगले मिथ का कमेंट है, थार लेकर ज़ॉम्बी मोड में जाओ फिर देखो जादू। अच्छा अपने गेम में जादू भी देखने को मिलता है। तो सबसे पहले मैं आ चुका हूँ यहाँ पर ज़ॉम्बी मोड पर, इसको प्लेइंग के लिए मैंने ऑन कर दिया है और हमारा ज़ॉम्बी मोड ओपन हो चुका है। तो अब हमें सबसे पहले यहाँ पर ज़ॉम्बी का चीट कोड टाइप करना होगा, जो कि आप सभी को पता है बीस तीस मैंने टाइप करके एक्टिवेट कर दिया है। अब मुझे थार स्पॉन करानी है, जिसका चीट कोड आप सभी को पता है नब्बे नब्बे है और इसको भी स्पॉन करा लिया है मैंने।
लेकिन यार हमें तो अभी तक कोई जादू देखने को नहीं मिला। मुझे ऐसा लगता है कि हमें इस तार के अंदर बैठना पड़ेगा, मतलब राइडिंग के लिए रेडी होना पड़ेगा। चलो इस तार के अंदर बैठते हैं और मैं बैठ चुका हूँ और इसको थोड़ा राइडिंग करते हैं। राइडिंग के लिए सिटी के अंदर जा चुके हैं और ये क्या दोस्तों, जैसे ये ज़ॉम्बी हमारी थार के पास आ रहे हैं हमारे ऊपर अटैक करने के लिए, ऑटोमेटिकली किल हो रहे हैं। सच में जादू हो रहा है। तो ये मिथ हो चुका है कंफर्म। नेक्स्ट मिथ का कमेंट है, हमारे ओल्ड हाउस का फैन चलता है लेकिन न्यू वाले हाउस का फैन नहीं चलता है। अच्छा ये बात है, चलो अभी देखते हैं दोनों फैनों को, दोनों हाउस के फैनों को। मतलब चलो हम आ चुके हैं ओल्ड हाउस में और आप सभी देख सकते हैं ओल्ड हाउस का फैन चल रहा है धीरे धीरे। अब हम चलते हैं न्यू वाले हाउस में, जिसकी लोकेशन आप सभी को पता है एयरपोर्ट के जस्ट पास में। और मैं आ चुका हूं अब न्यू हाउस में और आप सभी देख सकते हैं न्यू वाले हाउस का फैन नहीं चल रहा है। तो भाई हो भी सकता है इस हाउस में लाइट नहीं आ रही हो, लेकिन ये मिथ हो चुका है कंफर्म। नेक्स्ट मिथ कमेंट है, अगर स्कॉर्पियो एस इलेवन या क्लासिक को ब्लास्ट करोगे तो वो ब्लास्ट होगी पर उसका कलर नहीं जाएगा। मतलब कलर कैसे नहीं जाएगा? चलो अभी ट्राई करते हैं। अच्छा उसको ब्लास्ट करेंगे लेकिन उसका कलर वैसे के वैसे रहेगा। चलो मैं स्कॉर्पियो एस इलेवन को स्पॉन करवा लेता हूँ, जिसका चीट कोड आप सभी को पता है फोर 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 टाइप करने के बाद में जैसे ही मैंने डायल किया तो हमें देखने को मिल चुकी है स्कॉर्पियो एस इलेवन। अब इसको हम करते हैं ब्लास्ट और आप सभी देख सकते हैं स्कॉर्पियो एस इलेवन को ब्लास्ट करने के बाद में भी इसका कलर वैसे का वैसा ही है जैसे इसको स्पॉन कराया था। तो ये मिथ हो चुका है कंफर्म्ड। दोस्तों आप सभी को ये वाली वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो वीडियो को कर देना प्यारा सा लाइक और चैनल पे नहीं हो तो चैनल को भी कर लेना सब्सक्राइब ऐसे अपने गेम के मिथ्स पाने के लिए। और आप भी कमेंट कर देना अगर आपको कोई मिथ के बारे में पता हो तो नेक्स्ट वीडियो में ट्राई करते हैं और आप सभी से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए बाय बाय।